Ancient Indian history के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उनके बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। मृच्छकटिकम के लेखक शूद्रक हैं और ये संस्कृत भाषा में लिखी गई बुक है। नेक्स्ट बुक है गीत गोविंद, जयदेव द्वारा लिखी गई बुक है जो ट्वेल्थ सेंचुरी में इन्होंने लिखी थी बुक। नेक्स्ट बुक है नई साध्य चरित, नई साध्य चरित या नई साध्य चरितम, जिसे श्री हर्ष ने लिखा है। श्री हर्ष ट्वेल्थ सेंचुरी के पोएट थे, इन्होंने नई साध्य चरित्र लिखा है इस बुक को। मैंने इस वीडियो में डिटेल्स में बुक्स और उसके राइटर के बारे में इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है, लेकिन मैं उन्हें बोल, बोलूँगा नहीं, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो आप वीडियो को पॉज करके आप ज़रूर ये इन्फॉर्मेशन पढ़ ले एक बार, क्योंकि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव्स ये इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट बुक है हर्षवर्धन द्वारा लिखा गया। हर्ष, हम लोगों ने देखा श्री हर्ष जो है ये ट्वेल्थ सेंचुरी के पोएट हैं और हर्षवर्धन जो है इनका शासनकाल 606 से 647 के बीच में था। ये राजा हैं और इन्हीं के शासनकाल में चीनी यात्री वेनसंग भारत आए थे। हर्षवर्धन ने तीन बुक लिखे हैं, नागनंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका। हर्षवर्धन के कोर्ट पोएट बाणभट्ट थे, जिन्होंने हर्ष चरित्र नामक पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट बुक है महाभाष्य, पतंजलि द्वारा लिखी गई बुक है। नीतिसार, नीतिसार को आचार्य कमानदकी ने लिखा है। आचार्य कमानदकी जो है आचार्य चाणक्य के एक स्टूडेंट थे। अष्ट अध्याय संस्कृत व्याकरण का बुक है जिसे पाणिनि ने लिखा है। इंफॉर्मेशन जरूर पढ़ें पाणिनि से रिलेटेड, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में सेम आ जाता है यह इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट बुक है गाथा सप्तशती या गाहा शतसई या गाहा कोश इसे बोलते हैं, जिसे हाला ने लिखा है। इसके राइटर का नाम है हाला, गाथा सप्तशती का। हाला जो है सातवाहना किंग है, इंफॉर्मेशन आप देख लें। नेक्स्ट बुक है लीलावती। इस बुक को भास्कराचार्य सेकेंड ने लिखा है। मैथमेटिक्स की बुक है लीलावती। भास्कराचार्य सेकेंड ने अपनी पुत्री लीलावती के नाम पर ही इस बुक को रख दिया है। आप इंफॉर्मेशन जरूर ये पढ़ लें, Lilavati by Bhaskaracharya second. Next है पंच सिद्धांतिका, ब्राह्ममिहिर द्वारा लिखी गई, ये भी एक मैथमेटिक्स की बुक है। एस्ट्रोलॉजी और मैथमेटिक्स को मिलाकर लिखी गई ये बुक है पंच सिद्धांतिका। अमरकोश, अमर सिम्हा द्वारा लिखी गई बुक है ये, इंफॉर्मेशन नीचे है, आप देख लीजिए। नेक्स्ट बुक है नाट्यशास्त्र, भरत मुनि द्वारा लिखी गई नाट्यशास्त्र बुक है। नेक्स्ट बुक है बुद्ध चरित्र, अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र संस्कृत भाषा में लिखी थी बुक। नेक्स्ट बुक है स्वपन वासवदत्तम, स्वपन वासवदत्तम ये बुक भाषा के द्वारा लिखी गई है, यानी कि किताब का नाम हो गया स्वपन, स्वपन वासवदत्तम और लेखक का नाम हो गया भाषा। नेक्स्ट बुक कालिदास से रिलेटेड बुक्स हैं। कालिदास ने काफ़ी बुक्स लिखी थी, तो उन्हीं के बारे में कुछ बुक्स हैं कालिदास के। अभिज्ञान शकुंतलम, मल्लिका अग्निमित्रम, मालविका है सॉरी मालविका अग्निमित्रम, रघुवंशम, कुमार संभव, मेघदूतम, ऋतु संहारा। तो ये कालिदास से रिलेटेड बुक्स हो गई अपनी।
नेक्स्ट मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त द्वारा लिखी गई बुक है। नेक्स्ट बुक है राज तरंगिणी, जो कलहन द्वारा लिखी गई बुक है। नेक्स्ट बुक है कथा सरिता सागर, कथा सरिता सागर सोमदेव द्वारा लिखी गई बुक है। ये एक शैविस्ट थे, इसलिए यहाँ पे लिखा गया है शैविस्ट सोमदेव। शैविस्ट हिंदू का ही एक मतलब कि समुदाय है शैविस्ट। कामसूत्र, ये वात्स्यायन द्वारा लिखी गई बुक है। वात्स्यायन को कभी-कभी मलिंगम भी कहा जाता है या मलिंगम वात्स्यायन कहा जाता है। नेक्स्ट बुक है प्रश्नोत्तर रत्ना मलिक। प्रश्नोत्तर रत्ना मलिक ये अमोघ वर्ष फर्स्ट द्वारा लिखी गई है, अमोघ वर्ष प्रथम के द्वारा लिखी गई ये बुक है। ये राष्ट्रकूट के एक राजा थे। नेक्स्ट बुक है स्वपन स्वदत्तम, जो कि अभी जस्ट बीच में हम लोगों ने देखा था, भाषा के द्वारा लिखी गई बुक है। तो ये डिटेल्स में अपने बुक्स रहे जो हर एक एग्जाम में लगभग पूछ ही लिए जाते हैं। तो।